अगर आपका किसी भी सरकारी बैंक में अकाउंट है तो इस महीने में आपने देखा होगा कि आपके अकाउंट से 42 रुपे से लेके 210 रुपे की धन्दाशी काटी जा रही है यह amount आपके खाते से क्यों काटा जा रहा है बेंक आपके खाते से इतना पैसा हर महीना क्यों काटती है जिसके आपको कोई भी खाबर नहीं है अगर आपके पास बैंक के तरफ से proper हर महीना message आ रहा है तो आपका confusion और बढ़ रहा है कि भई ये पैसा हमारे account सो क्यों कटता है तो आज की इस वीडियो में इसके बारे में आपको complete जानकारी मिलने वाली है कि कौन सी ऐसी service है जो bank के तरफ से आपके account पर लगा दी गई है जिससे आपका हर महीने इतना balance कट रहा है जिसके बारे में आपको कोई भी जानकारी नहीं है कि इसमें आपका क्या benefit हो सकता है bank का इसमें क्या फाइदा है bank ने कैसे और कब ये scheme चालू कर दी है कि हो सकता है कि जाने अन जाने में आपने कोई form भर के bank में जमा कर दिया है जिसके according आपका ये हर महीना पैसा कट रहा है तो देखिए अगर आपके भी account से इस परकार का कोवी पैसा bank के दोरा आपके खाते से काटा जा रहा है तो अब आपको बिल्कुल भी चिंता करने की जरूरत नहीं है पहले आप ये समझ लीजिए कि कौन सी scheme है क्यों bank आपके खाते से पैसा काट रही है इसमें आपका क्या benefit है उसके बाद आपको आगे का decision लेना होगा तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि इस योजना का नाम है अटल pension योजना इसके अंतरगत government की तरफ से आपको आपकी 60 साल उमर पूरी होने के बाद आपको हर मैना 1000 रुपे से लेके 5000 रुपे तक की pension मिलेगी और वो भी lifetime guaranteed pension मिलेगी इस योजना के benefits को बताने से पहले मैं आपका ये doubt clear कर दूँ कि आपको ये याद भी नहीं आ रहा होगा कि भई आपने ये योजना बैंक जाकर कब ली और कैसी लीग और क्यूं आपके account पर ये लगा दी गई तो मैं आपको बता दूँ कि सरकार के तरफ से सबी सरकारी बैंकों को ये target मिलता है कि भईया हर महीने आपको इतने लोगों को ये insurance देना है बट ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि बैंक आपकी बिना permission के आपके account पर ये सुभी दा लगा देगी होता क्या है कि जब भी आप bank में जाते हैं या किसी भी CSP point पर जा रहे हैं जैसे for the example आपका State Bank of India में account है तो आप cash को withdrawal करने के लिए bank भी जा सकते हैं और किसी भी State Bank of India के CSP point पर भी आधार card से, account से, SIAEF से कैसी भी transaction कर सकते हैं, ATM की through भी आप transaction कर सकते हैं, तो कभी भी आप CSP point पर जाते हैं, पैसा निकालने के लिए तो वहाँ पर, यह तो आपके साथ यह गटना हो सकती है, कि आप किसी भी State Bank of India के CSP point पर पैसा निकालने के लिए जाते हैं, तो उनको भी भी आप bank के तरफ से target मिलता है, तो जितने भी SGI के customers हैं, उनको बिना बताई यह service उनको उनके account पर ठोक दी जाती है, क्योंकि उनको अपना target पूरा करना है, otherwise उनका point भी बंद कर दिया जाएगा, ऐसी वो treats मिलती हैं, बैंक के तरफ से और company के तरफ से कि अगर आप insurance policy को customers को नहीं दोगे, तो आपका point बंद कर दिया जाएगा, तो बहुत सारे customer के case में ऐसा भी हुआ है, कि उनको पता नहीं होता है कि यह service कब लागू हुई, तो उनको यह ध्यान रखना होगा, कि आप किसी भी statewide of India के CSP point पर जा रहे हैं, तो वहाँ पर आपको यह service दे दी जाएगी, लेकिन यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि यह जो योजना है वो कोई गलत योजना नहीं है, क्योंकि सरकार का इसके पीछे एक बहुत बड़ा motive चुपा हुआ है और वो यह है कि जितने भी middle family वाले लोग हैं, जितने भी मजदूरी करने वाले लोग हैं, जितने भी ऐसे लोग हैं, जिनका बुढ़ापे में कोई सहारा नहीं होता है उन सभी को उनके बुढ़ापे में life time एक सहारा बनाने के लिए इस योजना को लगाया गया है, जैसे कि मैं आपको बता दूँ कि practically बहुत सारे cases में ऐसा देखा गया है कि जब पती-पतनी की एच जब अधिक हो जाती है तो बुढ़ापे में उनको किसी ने किसी एक सहारे की जरुरूद पढ़ती है, और कुछ cases में ऐसा भी देखा गया है कि बुढ़ापे में उनको घर से ही निकाल दिया जाता है तो इन सभी समस्याओं से बचने के लिए इन सभी समस्याओं को आपको दूर रखने के लिए गवर्मेंट ने इस योजना को निकाला है इसके तहट जब आप 60 साल की उमर पर पहुँचेंगे तो इस योजना के तहट आपको 1000 रुपे से लेके 5000 रुपे तक की पैंशन सरकार के तरफ से lifetime guaranteed बिल्कुल free में दी जाएगी अब हम बात करते हैं अटल pension योजना के benefits के बारे में अगर आप यह चाते हैं कि इसको बंद कैसे कराना है तो इसके बारे में भी लास्ट में मैं आपको बताऊँगा तो वीडियो में पूरा बने रही है पहले हम इसके benefits को जान लेते हैं हो सकता है कि इसके benefits को जानकर आप इसको बंद कराने का इरादा ही बदल दें जैसे कि आपको पता चल चुका है कि इसका सबसे बड़ा benefit है pension provide कराना 60 साल की उमर के बाद आपको pension दिये जाएगी अब इसके दोरान जब आप इसको continue कर रहे होते हैं हर महिना आपके अकाउंट से 42 रुपे से लेके 210 रुपे तक की जो payment कट रही होती है वो आपके age की according कटती है अब यहाँ पने मैं आपको इसके condition यह बता दूँ कि 18 साल से लेके 40 वर्ष तक के ही लोग इसको ले सकते हैं इस योजना में maximum 5 प्लान होते हैं 1000 रुपे से लेके 5000 रुपे तक किसी भी प्लान को आप चूज कर सकते हैं उसके accounting ही आपका पैसा आपके account से कटेगा जैसे कि अगर आपकी age 18 साल की है और आप 5000 रुपे मंतली वाला pension plan को चूज करते हैं तो फिर आपके account से आपकी 60 साल की उमर तक 210 रुपया कटेगा और आपके pension account में जमा होता रहेगा अब यहाँ पर सरकार ने आपके लिए ये भी सहुलित दिये कि अगर pension holder की death हो जाती है तो उस condition में पती या पतनी को उसका pension का amount मिलता रहेगा और अगर पती या पतनी की दोनों की death हो जाती है तो इस condition में सरकार की तरफ से 8 लाख रुपय की नोमिनी को आर्थिक साहिता प्रदान की जाएगी अब इसमें एक और point आपके फाइदे के लिए ये रखा गया है कि अगर pension holder की 60 साल से पहले ही death हो जाती है तो इस condition में पती या पतनी इस policy को अपने नाम पर transfer करा कर उसको continue रख सकते हैं और उनकी जैसे ही 60 साल की age complete होगी तो उनको same benefit उनको भी प्राप्त होते रहेंगे lifetime तक और अगर pension holder की उसकी शादी से पहले उसकी death हो जाती है तो इस condition में उसके account पर जो भी नोमिनी होगा उस नोमिनी को government की तरफ से पूरा साड़े 8 लाग रुपय दिया जाएगा और इसी के साथ इस policy का सबसे बड़ा benefit सरकार ने आपको ये दिया है कि अगर आपकी 60 साल की उमर होने से पहले पहले आपको कभी भी पैसे की जरूत पड़ती है तो आपके इस pension account में जितना भी पैसा आपके account से cut cut के जमा हुआ है उस सभी पैसे को आप कभी भी bank से वापस भी ले सकते हैं आपके जमा पैसे के साथ साथ आपका जितना भी interest बना होगा उसके साथ में आपको सारा पैसा bank के दौरा मिल जाएगा यानि कि हम बात कर रहे हैं कि अगर आप इस policy को close कराना चाते हैं अटल pension योजना को बंद कराना चाते हैं तो उसके लिए भी आपके पास रास्ता है इसको बंद कराने के लिए आपकी home branch में आपको जाना होगा जहां पर आपका account है तो simple इसको बंद कराने के लिए आपको आपकी home branch में जाकर एक application देनी है और आपकी अटल pension योजना बंद हो जाएगी और जो भी पैसा आपके खाते से कट चुका है वो maximum तीन महीने के अंदर आपके account में बैंके दोरा credit कर दिये जाएगा तो उम्मीद करता हूँ कि आज की इस वीडियो में जो जानकारी मैंने आपको दी है आई होब आपको काफी अच्छी लगी होगी अगर आप पहले बार हमारे Smart Shop YouTube चैनल पर आए हैं और अभी तक आपने हमें सबस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज एक बार सबस्क्राइब जरूर कीजिए और बैल आइकन गूर प्रेस कीजिएगा तो चैनल ये दोस्तों मिलते हैं आपसे किसी और एक अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ एक नई अपड़ेट के साथ और एक नए जोश के साथ तब तक के लिए जाएगा